हाई डियर्स, आज हम जीवन उमंग के इस प्लान को समझेंगे। देखिए, जीवन उमंग का एक प्लान है एलआईसी का, जो कि हमने निकाला है, किस ऐप से निकाला है वो भी हम समझेंगे। तो जीवन उमंग जो कि एलआईसी का एक प्रकार से बोला जाए तो पेंशन प्लान भी इसको हम कहते हैं। तो चलिए हम इसको देखते हैं निकाल करके कैसे आप डायरेक्ट इसको निकाल सकते हैं, ठीक है ना। इसको निकालने के लिए आप अपने प्ले स्टोर पर जा कर के देखिए, आपको अपने प्ले स्टोर पे चले जाना है और ये वाला ऐप सर्च कर लेना है, ठीक है। इसकी स्पेलिंग वगैरह आप प्रॉपर से टाइप करें और ये लोगो देख लें, पहचान लें, इस तरीके से आपको ये फाइंड कर लेना है, ठीक है। इसको डाउनलोड कर लें, इंस्टॉल कर लें और इसमें आपको प्रीमियम कैलकुलेटर पे चले जाना है। चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से आपको ओपन पे जाना है। ओपन पे जाने के बाद यहाँ पे आपको प्रीमियम कैलकुलेटर पे क्लिक कर देना है। तो इस पर हमने क्लिक किया। अब यहाँ पर देखिए हमने जीवन उमंग क्योंकि कैलकुलेशन करना है, यहाँ पे सभी प्लान मिल जाते हैं आपको कैलकुलेट करने के लिए। कोई सा भी प्लान आप यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं एलआईसी का, ठीक है। तो हमको फ़िलहाल में अभी जीवन उमंग हम देख रहे हैं, तो हम एक सैंतालीस साल के व्यक्ति का कैलकुलेशन करने जा रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए सिंगल प्रीमियम, ये होल लाइफ प्लान है, ठीक है। जीवन उमंग होल लाइफ प्लान है, एक जीवन उमंग है, एक जीवन उत्सव है। तो हम जीवन उमंग पे कैलकुलेशन करेंगे तो हमको इस प्लान पे टैब कर देना है, ठीक है। टैब कर देंगे इस तरह से। अब यहाँ पर आपको पार्टी का नाम डालना है, जो भी पार्टी का नाम है, यहाँ पर उसका डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पे कैलेंडर पे क्लिक करके डेट ऑफ बर्थ आप चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर आप जो है यदि समय शॉर्ट के हिसाब से आप कैलकुलेट करना चाहते हैं तो समय शॉर्ट, या प्रीमियम के हिसाब से कैलकुलेट करना चाहते हैं तो प्रीमियम पे इस तरह से क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप सालाना प्रीमियम डालेंगे, जैसा कि यहाँ पर लिखा गया है कि ईयरली प्रीमियम है। यहाँ से आप मोड चेंज भी कर सकते हैं, जो भी मोड आप यहाँ डालेंगे उसी के हिसाब से यहाँ पे प्रीमियम डालेंगे। प्रीमियम और पीपीटी मतलब जितने साल आपको प्रीमियम भरना है उस हिसाब से यहाँ पीपीटी वगैरह डाल करके और यहाँ पर आप अपना इलस्ट्रेशन पीडीएफ में डाउनलोड कर लेंगे यहाँ पर, ठीक है। और फिर उसको खोल करके, तो मैंने निकाला हुआ है ऑलरेडी। चलिए हम उस पर चलते हैं सीधे से और वहाँ पर देखते हैं किस तरह का प्लान है ये। तो हमने यहाँ पर सॉरी ये ये मैंने खोला हुआ, ठीक है। तो ये मैंने एक, एक डेट ऑफ बर्थ वगैरह डाल करके एक व्यक्ति की यहाँ पर निकाल ली है। मिस्टर यादव जी हैं, यहाँ पर इनकी एज जो है फोर्टी सिक्स ईयर, मतलब छियालीस साल की इनकी उम्र है। और ये प्लान का नाम हमारा जीवन उमंग है। इनका जो स्टार्टिंग समय है, इन्होंने प्रीमियम जो रखा है, ईयरली प्रीमियम जो इन्होंने रखा है वो लगभग एक लाख रुपए के आसपास है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं आप एक लाख छः सौ सात रुपये इनका ईयरली प्रीमियम है पहले साल का, ठीक है। और यदि इसको आप छः माही रखना चाहते हैं तो ये छः माही पचास हज़ार आठ सौ तेईस रुपये, यदि ये इसको आप तिमाही रखना चाहते हैं तो ये पच्चीस हज़ार छः सौ इकहत्तर रुपये और यदि मंथली रखना चाहते हैं तो आठ हज़ार पाँच सौ संतावन रुपये विद जी एस टी ये अमाउंट बनेगा कुछ इस तरह से, ठीक है। ये तो पहले साल का प्रीमियम हो गया, दूसरे साल से कुछ इस तरह से प्रीमियम हो जाएगा, हल्का सा कम होता है, ज़्यादा तो नहीं, हल्का कम हो जाता है, तो फिर इस हिसाब से फिर वो लगता है ईयरली ये अंठानवे हज़ार के आसपास, और छमाही यदि देखें तो उनचास हज़ार सात सौ अट्ठाईस, और तिमाही देखें तो पच्चीस एक सौ उन्नीस, और मंथली यदि आप देखें तो तिरासी सौ तिहत्तर रुपये के लगभग ये किस्त लगेगी आपकी, है ना। ये आखिरी तक चलेगी आपकी, जैसे कि यहाँ पे प्लान कितने साल का है, ये बीस साल आपको भरना है, ठीक है। ये पीपीटी लिखा है ना, पीपीटी मतलब बीस साल, तो बीस साल आपको ये पॉलिसी पे पैसा भरना है। साल का कितना भरना है, लगभग एक लाख रुपए के आसपास आपको भरना है। ये जो दूसरे साल की किस्त दी गई है, ये दूसरे साल से फिर आखिरी तक, मतलब आखिरी उन्नीस साल या अठारह साल तक यही किस्त आपको देनी होगी, ठीक है। पहले साल बाद हल्का सा कम होता है, फिर लास्ट तक यही चलता है, ठीक है। तो ये प्लान की किस्तें हो गई। मोड आप कुछ भी रख सकते हैं, जो भी आपको रखना हो वो शुरू में आपको बताना होगा, ठीक। अब इस प्लान में हम आगे आते हैं, देखते हैं क्या क्या इसमें हमको बेनिफिट मिल रहे हैं। तो ये टेबल नीचे आ गया पूरे प्लान का। अभी व्यक्ति की जो एज है वो लगभग छियालीस साल, अभी 2024 में हम इस पॉलिसी को कर रहे हैं तो अभी एज उनकी जो है छियालीस साल एज है उनकी, ठीक है। उन्होंने पहला प्रीमियम डाला कितना, एक लाख छः सौ सात रुपये उन्होंने डाला। तो उनका जो रिस्क कवर चालू हुआ वो नेचुरल रिस्क कवर जो चालू हुआ अठारह लाख बत्तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। ये सारा कैलकुलेशन मैंने जो लेजर एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड किया है उससे मतलब मैंने निकाला है और उसी के हिसाब से मैं आपको सारी चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। तो और भी एप्लीकेशंस हैं जो जिसमें एलआईसी के प्लान्स का हम कैलकुलेशन कर सकते हैं। डायरेक्ट आप एलआईसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे जा कर के भी इन प्लानों को कैलकुलेशन कर सकते हैं, वहाँ पे भी कैलकुलेटर मिल जाता है। और आप प्ले स्टोर पे भी बहुत से ऐप मिल जाएंगे, जैसे एक L I C all in one का ऐप चलता है, एक ये लेजर ऐप चलता है। मैंने लेजर ऐप का सहारा लिया है आपको बताने के लिए, ठीक है। तो इस ऐप के हिसाब से जो भी कैलकुलेशन बना हुआ है वो मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए अभी व्यक्ति की एज छियालीस साल है, 2024 में उसने पॉलिसी ली, पहली किस्त यहाँ पर डाल दी उसने। अब जो उसका रिस्क कवर चालू हुआ अठारह लाख बत्तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये इसका नेचुरल रिस्क कवर हुआ। और एक्सीडेंटल रिस्क कवर देखिए बगल में ही कॉलम है, पैंतीस लाख बयासी हज़ार दो सौ पचास रुपये, पैंतीस लाख पैंतीस लाख बयासी हज़ार दो सौ पचास रुपये के लगभग ये एक्सीडेंटल इसका रिस्क कवर हुआ। अभी रिटर्न क्या है, जीरो है, अभी रिटर्न कुछ भी नहीं मिल रहा, अभी तो हम जमा कर रहे हैं, ठीक है। पॉलिसी क्योंकि 20 साल का जो भी हमने टर्म लिया है, बीस साल या पंद्रह साल या पैंतीस साल, तीन टर्म में ये आती है, ठीक है। तो जो भी टर्म लिया उतने साल तक हमको प्रीमियम भरना है। जैसे कि ये बीस साल की है तो यहाँ पर देखो बीस साल तक हमने किस्तों को भरा है। और यहाँ पर जो हमारा रिटर्न आ रहा है वो अभी रिटर्न कुछ भी नहीं आ रहा है। रिटर्न कब से आएगा, क्योंकि ये पेंशन प्लान है। आप बीस साल प्रीमियम भरेंगे, बीस साल के बाद इक्कीसवें साल से आपको ये हर साल आपको मनी बैक देगा। जैसे कितना दे रहा है आपको, एक लाख चालीस हज़ार रुपये हर साल देता रहेगा। और प्लस इसके बेनिफिट देखिए आप, यहाँ पर आपको जो रिस्क कवर है वो बढ़ता जाएगा हर साल। देखिए यहाँ पर देखिए कितना था, चौबीस, चौबीस के बाद पच्चीस लाख, पच्चीस के बाद यहाँ इकतीस लाख, इकतीस के बाद चौंतीस, चौंतीस के बाद यहाँ पर चालीस लाख, फिर छियालीस लाख, फिर यहाँ पर देखिए at the age of seventy two यहाँ पे फोर्टी नाइन लाख। तो इस तरह से ये रिस्क कवर बढ़ता जाएगा। ये नॉर्मल रिस्क कवर का कॉलम है और ये जो दूसरा एक्सीडेंटल रिस्क कवर का कॉलम है, ये देखिए ये भी बढ़ता जा रहा है, ठीक है। ये एक्सीडेंटल रिस्क कवर कॉलम है, ये रिटर्न वाला कॉलम जो हर साल रिटर्न आ रहा है ये वाला कॉलम है, ठीक है, रिटर्न वाला। तो ये बीस साल के बाद इक्कीसवें साल से मतलब दो हज़ार चवालीस से हमको रिटर्न मिलना चालू हो गया। एक लाख चालीस हज़ार रुपये हमको हर साल ये मिलता रहेगा, ठीक है। इस तरह से हमको हर साल एक चा एक चालीस, एक चालीस, एक चालीस, एक चालीस ये मिलता जा रहा है। और हमारी जो है यहाँ पर वैल्यू भी बढ़ती जा रही है, जो हमारा बीमा धन है वो भी बढ़ता जा रहा है, एक्सीडेंटल जो है बीमा धन वो भी बढ़ता जा रहा है। और हमारी देखिए दूसरे साल से कैश वैल्यू भी बनना चालू हो जाएगी। कैश वैल्यू का मतलब सरेंडर वैल्यू। यदि बीच में इमरजेंसी में आप पॉलिसी तोड़ना चाहें तो आपकी पेंशन तो यदि मान लीजिए आपने बीस साल चलाने के बाद यदि आप तोड़ रहे हैं तो उस समय तो आपको सरेंडर अमाउंट मिल जाएगा, पेंशन बंद हो जाएगी, प्लान ख़त्म हो जाएगा सरेंडर करने पर, याद रखिएगा, ठीक है। अगर आप इस प्लान को नहीं तोड़ते हैं तो आपको हर साल पेंशन मिलती रहेगी और रिस्क कवर वैल्यू आपकी बढ़ती जाएगी, ठीक है। कैश वैल्यू भी आपकी बढ़ती जाएगी। आप देखिए यहाँ पर कितना कैश वैल्यू है, तैंतीस हज़ार नौ सौ पचास, यहाँ माइनस पे है, फिर ये हर साल बढ़ती जा रही। देखिए यहाँ पर पचास हज़ार हुआ, यहाँ पे एक लाख, फिर यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये बढ़ता जा रहा है। देखिए यहाँ पर बढ़ते बढ़ते यहाँ पर देखो कितना हो गया, बयालीस लाख सतासी हज़ार एक सौ पचास रुपये हो गया। ये देखिए इस तरह से हर साल बढ़ती जाएगी। अभी लास्ट में भी चलेंगे हम। यहाँ पर आप इस पॉलिसी में लोन भी, यदि ये पॉलिसी कई बार ऐसा होता है कि कोई इमरजेंसी कारण से सरेंडर करने की नौबत आती है तो आप सरेंडर ना करके इस पॉलिसी में आप लोन लेकर के भी अपना काम चला सकते हैं। और ये लोन की वैल्यू भी, भी जैसे जैसे समय होता जाएगा लोन वैल्यू भी बढ़ती चली जाएगी। तो इस तरह से ये प्लान है, ठीक है। तो चलो अभी इस प्लान को हम आगे भी देखते हैं, आगे नीचे देखते हैं। ये होल लाइफ पॉलिसी है, यदि एक बार करा लिए पूरी ज़िंदगी भर के लिए फुर्सत, ठीक है। तो यहाँ तक तो हमने देखिए 20 साल तक प्रीमियम भरा यहाँ पर, ये हम इसको ऊपर कर देते हैं थोड़ा सा। और चलिए मैं अब आपको बताता हूँ एक बार फिर से।
एक मिनट, ये यहाँ तक हमने प्रीमियम भरा है, ठीक है, और यहाँ से हमारी अगले साल से ही पेंशन चालू हो गई, ठीक है। यहाँ से देखिए ये पेंशन हमारी चालू हो गई नीचे, ये लाइफ टाइम तक हमको पेंशन मिलती रहेगी। यहाँ से देखिए हर साल हमको एक चालीस एक चालीस मिलता जा रहा है। और हमारी ये जो नॉर्मल रिस्क कवर है और एक्सीडेंटल रिस्क कवर है ये, और साथ में इसकी जो भी हमारी सरेंडर वैल्यू है वो, और ये जो बी लोन अमाउंट है वो, ये तीनों ही चीज़ें देखो, चारों चीज़ें हमारी जो है बढ़ती जा रही हैं, ठीक है। चारों चीज़ें हमारी बढ़ती जा रही हैं ना, ये भी बढ़ रहा है हमारा, ये भी बढ़ रहा है, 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 ठीक है। चारों कॉलम हमारे देखो बढ़ते जा रहे हैं, सबकी वैल्यू बढ़ती जा रही है। यदि हमारी उम्र नब्बे साल हो जाती है तो नब्बे साल में अब हम इसका फिगर देखते हैं। देखिए नब्बे साल की उम्र में हमको क्या मिल रहा है इस पॉलिसी। पहली चीज़ तो हमने जो पेंशन ली हर लाख एक लाख चालीस हज़ार, एक लाख चालीस हज़ार, वो हमको पेंशन मिली, ठीक है, ठीक है। ये नब्बे साल की उम्र है इस व्यक्ति की। नब्बे साल की उम्र पे जब ये पहुंचता है तो इसको क्या वैल्यू मिलती है, दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़। तो यहाँ पर जो इसका रिस्क कवर होता है नब्बे साल की उम्र में, देखिए आप, एक करोड़ सोलह लाख तिरसठ हज़ार सात सौ पचास रुपये इसकी नॉर्मल रिस्क कवर की वैल्यू बनती है। और एक्सीडेंटल देखें तो एक करोड़ सोलह लाख तिरसठ हज़ार सात सौ पचास रुपये, लगभग लगभग वही सेम वैल्यू आपकी एक्सीडेंटल रिस्क कवर की बनती है, ठीक। और आपको कंटिन्यू एक लाख चालीस हज़ार हर साल मिल ही रहा है। और यहाँ पर यदि हम देखें कि यदि हम पॉलिसी को तोड़ते हैं, सरेंडर करते हैं, अब हमको पेंशन नहीं चाहिए है, तो यदि हम तोड़ते हैं तो उस कंडीशन में क्या मिलेगा, यहाँ पर देखिए दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख करोड़, एक करोड़ ग्यारह लाख अठारह हज़ार छः सौ पचास रुपये आपको यहाँ पर नब्बे साल की उम्र में यदि आप पॉलिसी तोड़ भी देते हैं तो ये आपको अमाउंट मिलने वाला है, ठीक है। और ये सारी कैलकुलेशन मैं बता रहा हूँ आपको लेजर ऐप के हिसाब से, ठीक है। अब इसके बाद यदि आपको कोई इमरजेंसी पड़ जाए, आप पॉलिसी तोड़ना नहीं चाहते हैं, लोन चाहिए आपको, तो आपकी आपकी पॉलिसी में ही जो जमा रकम उसके हिसाब से, जो भी उसकी वैल्यू उसके हिसाब से देखिए यहाँ पर जो लोन मिल रहा है, लोन अमाउंट कितना हो रहा है, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, सात लाख पैंतीस हज़ार रुपये। इस पॉलिसी पे आप इतना लोन ले सकते हैं। यदि कोई इमरजेंसी आपको पड़ती है तो पॉलिसी आपकी ख़राब होने से बच जाएगी और लोन आप चाहें तो बाद में पटा भी सकते हैं, यदि नहीं भी पटाते हैं तो वो आपको जो भी वैल्यू होगी लास्ट में उस पॉलिसी की वो मिल जाएगी आपको, ठीक है। बहुत ज़्यादा उसमें फ़र्क नहीं पड़ता है, लोन आपका काट के बाकी आपको बेनिफिट मिलते रहेंगे। तो इस तरह का ये जीवन उमंग प्लान है। हालांकि ये जो प्लान है बहुत ही बेहतर और बहुत ही ज़्यादा बिकने वाला प्लान है एलआईसी का। तो देख लीजिए जीवन अब हम इस पे देखिए, ये क्योंकि एज व्यक्ति की 47 46 के आसपास है, ठीक है तो इसमें देखिए लास्ट में देखिए 100 साल का पॉलिसी टर्म ये लगभग है, एक प्रकार से होल लाइफ पॉलिसी है। तो 100 साल में देखिए यहाँ पर इसको जो है, इसका जो पेड हो रहा है वो कितना हो रहा है, उन्नीस लाख सत्तर हज़ार नौ सौ छियासी के आसपास इसका ये जमा हो रहा है, ठीक है। टोटल रिटर्न इसने इतना ले लिया, कितना ये? एक करोड़ इकहत्तर लाख चौंसठ हज़ार रुपये ये रिटर्न मिल गया इसमें। अगर व्यक्ति जीता है तो, अगर बीच में कुछ मिसहैपनिंग हो जाती है तो उस केस में तो देखिए ये चीज़ें दी गई हैं यहाँ पर, आप देख सकते हैं ना। एक्सीडेंटल से हुआ तो कितना, नॉर्मल हुआ तो कितना, ठीक है, यदि सरेंडर करते हैं तो कितना, मतलब देखो हर चीज़ में आपको बहुत अच्छा बेनिफिट मिल रहा है। चाहो तो आप यदि इसमें सरेंडर भी करोगे तो आप बेनिफिट मिलेगा, यदि नहीं भी करते हो तो आपको पेंशन भी मिल रही है और आपके फैमिली को बहुत ही अच्छा फाइनेंशियल सपोर्ट मिलने वाला है फ्यूचर में, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। अब इसमें थोड़ा और नीचे चलते हैं हम, देखिए रिक्वायरमेंट, ये आप थोड़ा सा स्क्रीन पॉज करके आप इसको स्टडी कर सकते हैं। ये इस प्लान को लेने के लिए जो भी एलिजिबिलिटी है वो चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं, ठीक है। You have to pay premium twenty years, बीस साल, ठीक है। ये जो एज है फोर्टी सिक्स से एज इनकी स्टार्ट हुई है, फोर्टी सिक्स से पैंसठ साल तक इनका ये प्रीमियम चलना है, ठीक है। तो इस तरह से इसको आप डिटेल में पढ़ सकते हैं। ये देखिए सिक्सटी सिक्स से नाइन्टी नाइन तक ये आपको पेंशन मिल रही है, यहाँ पर दिया गया है। एक लाख चालीस हज़ार रेगुलर मिलेगी हर साल तक। और इसमें जो है इस ये आप डिटेल इसको आप पढ़ सकते हैं, लेकिन लास्ट में मैं बात करूँगा इस प्लान पे जो लास्ट पॉइंट ये जो लिखा है स्पेशल रिपोर्ट, मेडिकल रिपोर्ट जो इस प्लान में लगनी है, ठीक है। ये एज ज़्यादा होने की वजह से एक्चुअल में लग रहा है, एज ज़्यादा होना कारण है। और दूसरा कारण ये भी होता है कि जब हम कोई बड़े अमाउंट का रिस्क कवर लेते हैं तो उसमें कुछ मेडिकल्स की रिक्वायरमेंट आती है, तो कुछ मेडिकल चेकअप भी होते हैं। तो इस केस में हम यहाँ पर हमारे लोकल जहाँ से भी हम एलआईसी की ब्रांच से पॉलिसी कर रहे हैं, कई बार हम लोकल लोकल ही हमारा ये केस फाइनल हो जाता है, ठीक है। लोकल मतलब सारी रिपोर्टें जनरेट हो जाती हैं, डॉक्टर का चेकअप भी हो जाता है, लोकल ही हो जाता है। कई कई बार स्पेशल केस में मंडल कार्यालय से केस पास होता है, मतलब है ना। तो ये हमारे केस में देखना होगा कि हमारे इसमें मेडिकल कौन-कौन सा आ रहा है, ठीक है। एन एम जी और N M G, N S A P for others, M E R S R E S T, E C G. तो ये कुछ टेस्ट हैं, मेडिकल टेस्ट हैं जो डॉक्टर रिपोर्ट बना के देता है। इंश्योरेंस से पहले ये सब चीज़ें करानी होती हैं, तो ये प्रोसीजर होता है, ठीक है। बाकी प्लान आपने समझ लिया। रिक्वायरमेंट क्या है इसमें, Aadhaar card, PAN card, bank account, passbook होना चाहिए। यदि आपके पास तीन साल का आ, रिटर्न का स्टेटमेंट है तो रिटर्न भी इसमें मतलब मांगी जाती है, रिटर्न का स्टेटमेंट भी मांगा जाता है, या फिर आप पासबुक का स्टेटमेंट भी प्रिंट आउट या फोटोकॉपी इसमें दे सकते हैं, ठीक है ना।